श्री कृष्ण जन्म कथा सुनकर बड़े उत्साहित हुए ग्रामवासी सैम्रिया सैम्रिया बिधान सभा के अंतरगत ग्राम सुक्वार में रागवेंद्र पाठक जी के यहां भागवत कथा चल रही है परम पूझय ब्रिजे शास्त्री द्वारा विस्तार पूर्वक बताया गया महराज जी श्रवन करवाएं और यह भी बताएं कि भगवान एक बार मत्से रूप धारन किये थे इसके बाद सूर्य वंच का वर्णन बताएं सूर्यवंच में भगवान राम अवतार लिए, सूक्षम में राम कथा श्रवन करवाएं और चंद्रवंच में भगवान कृष्ण माता देव की और वसुदेव जी के यहां प्रकट हुए योगमाया का आश्रे लेकर के भगवान गोकुल पहुँचे और वसुदेव जी गोकुल से नंद बाबा के यहां जन्मी योगमाया रुपी कन्या को लेकर के आए इधर नंद बाबा को पता चला की हमारे यहां बालक का जन्म हुआ है समस्त गोकुल वासियों को पता चला की नंद बाबा के यहां बालक का जन्म हुआ समस्त प्रजवासी मिलकर नंद भवन में बधाई लूटने के लिए जाते हैं और यशोधा मैया को नंद बाबा को खूब खूब बधाईयां देते हैं नंद के आनंद भयो जैक अनहया लाल की इस तरह से पूझे महाराज जी बड़े ही रोचक धंग से भगवान की यह मंगल मै कथा श्रवन करवाएं कथा वाचक टिम के साथ पधारे पूझे ब्रिजेश शास्त्री प्रियंक गौतम रजनीश तिवारी देवदत शिवं द्विवेदी शिवं शुकला एवं कथा आयोजक उमेश पाठक पत्रकार प्रकाश नारायन पाठक रामकिंकर पांडे मन भरन शुकला दिनेश शुकल अरुन पाठक, शेश्मनी तिवारी, ओम नारायन पाठक, पुश्पेंर शुकला, मनोज शुकला, विनोध पाठक, अमन पाठक, शांती लाल पाडेया, अरुन मिश्रा परिवार एवं आम जन्मान सुपस्थित रहा करुंवा जन्मान सुपस्थित रहा करुंवा जन्मान सुपस्थित रहा